Hello friends, welcome to innovative classes. Friends, आज हम लोग क्लास टेन का साइंस का मॉडल पेपर, ठीक है, 2021 से 22 सेशन के लिए हम लोग आज बनाने वाले हैं, ठीक है। जैसा कि आप लोग को पता है फ्रेंड्स, इस बार एग्जाम दो बार होने वाले हैं, ठीक है। एक बार दिसंबर में होगा और एक बार फरवरी के टाइम में होगा, ठीक है। जो प्रथम सावधिक परीक्षा होगा इसमें क्या होगा कि इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप आएंगे, ठीक है। चालीस नंबर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। उसमें से आप लोग को टिक करना है। और जो फरवरी में एग्जाम होगा द्वितीय सावधिक परीक्षा, उसमें आप लोग को सब्जेक्टिव होगा, मतलब उसमें आप लोग को क्वेश्चन आंसर लिखना है, ठीक है। और जो सिलेबस रिड्यूस किया गया था, जो कम किया गया था सिलेबस, उसी के आधार पर है। जो जो चैप्टर हम लोग को पढ़ना था उसी के आधार पर ही वही चैप्टर से ही क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और जो हटा दिया गया था वो नहीं आने वाले हैं, ठीक है। तो आज हम लोग साइंस का सेट वन बनाने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कक्षा दस का है, विषय विज्ञान है, समय डेढ़ घंटा का टाइम मिलेगा और पूर्णांक चालीस रहेंगे, ठीक है। चालीस क्वेश्चन का चालीस मार्क्स। यहाँ पे देखिए कुछ नोट्स लिखे हुए हैं, यहाँ पे लिखा है सभी प्रश्नों के उत्तर अनिवार्य है, कुल चालीस प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है, प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प का चयन कीजिए, गलत उत्तर के लिए कोई अंक नहीं काटे जाएंगे, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग नहीं है, कोई नंबर नहीं कटेगा, इसलिए आप लोग को अगर नहीं भी आंसर आता है तो भी आप लोग कोई ना कोई आंसर टिक करके जो आप लोग को सही लगे वो टिक करके आइएगा, ठीक है। तो एक एक करके हम सारा सेट, सारा सब्जेक्ट का, सारा सेट का हम आंसर बताएंगे, ठीक है, पीडीएफ के साथ। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट। तो देखिए पहला नंबर का क्वेश्चन क्या है, दाढ़ी बनाने में किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है। तो इसमें आंसर क्या होगा, दाढ़ी बनाने वाले में अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए जितने भी दर्पण और लेंस है उसका आप लोग यूज देख लीजिएगा, उसका कहाँ उपयोग होता है। जैसे कि गाड़ी का साइड मिरर जो पीछे देखने का दर्पण होता है उसमें उत्तल दर्पण होता है, गाड़ी का हेडलाइट जो होता है उसमें कौन सा होता है, तो ये सब आप लोग जो उपयोग है ये आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं टू नंबर में, गोलीय दर्पण में फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध है। देखिए फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या, ठीक है, आर और एफ में क्या फॉर्मूला है, तो ये आप लोग पढ़ चुके होंगे। एफ क्या होता है, आर बाई टू होता है, तो ये आंसर होगा, ठीक है। एनसीईआरटी बुक में यहाँ कैपिटल आर लिखा है, यहाँ पे छोटा आर लिखा है, ठीक है। और अगर आर इक्वल टू रहता तो क्या होता, आर इक्वल टू होता है टू एफ, ठीक है, और एफ इक्वल टू हो जाता है आर बाई टू, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए प्रकाश के अपवर्तन की क्रिया में कौन सी भौतिक राशि अपरिवर्तित रहती है, ठीक है, थर्ड नंबर का क्वेश्चन है। तो देखिए इसमें कौन सा चीज अपरिवर्तित रहता है, तो ये आंसर होगा आवृत्ति, ठीक है। आवृत्ति हमेशा अपरिवर्तित रहता है, वेग और तरंगदैर्ध्य ये दोनों बदल जाते हैं, ठीक है। अब देखिए फोर नंबर का क्वेश्चन है, अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद किरण किस बिंदु से होकर गुजरती है। इस तरह से अवतल दर्पण होता है और इस तरह से यहाँ पे एफ होता है और यहाँ सी होता है। तो जब यहाँ से जो प्रकाश की किरण आती है समांतर, वो टकरा के परावर्तित होकर इस तरह से फोकस से होकर चल जाती है, ठीक है। यानी यहाँ पे क्या हो गया आंसर, यहाँ पे हो जाएगा फोकस, ठीक है। यहाँ पे कहाँ से जाएगा, फोकस से, परावर्तन के पश्चात, ठीक है। अब फाइव नंबर का क्वेश्चन देखिए, किसी दर्पण से वस्तु को कहीं भी रखने से वस्तु के बराबर आकार का सीधा प्रतिबिंब बनता है तो दर्पण होगा। देखिए क्या बोल रहा है कि वस्तु को कहीं भी रखेंगे तो प्रतिबिंब हर बार समान आकार का बनेगा, ठीक है, और सीधा बनेगा। तो ऐसा सिर्फ एक ही दर्पण में होता है, वो क्या है, समतल दर्पण, ठीक है। बाकी दर्पण में जगह बदलने से प्रतिबिंब का आकार भी बदलता है और उसका जो सीधा या उल्टा ये भी हो सकता है, लेकिन समतल दर्पण में कहीं भी वो वस्तु हर बार सीधा ही बनता है और हर बार प्रतिबिंब जो है वो वस्तु के आकार के बराबर ही बनता है, ठीक है। अब हम लोग सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। अब सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखिए, प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम है? तो देखिए प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम है, दो नियम है। प्रकाश के परावर्तन के भी दो नियम है, अपवर्तन के भी दो नियम है, दोनों के दो नियम है, ठीक है। सेवन नंबर का क्वेश्चन है, किसी गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या 50 सेंटीमीटर है तो उसकी फोकस दूरी। देखिए वक्रता त्रिज्या जो पहले अभी फर्स्ट नंबर में हम फॉर्मूला बताए थे, R equal to two F या F equal to R by two, तो वही यहाँ पे यूज करना है, ठीक है। तो देखिए वक्रता त्रिज्या यानी आर दिया है 50 और फोकस दूरी निकालना है, तो एफ इक्वल टू हो जाता है आर बाई टू, ठीक है। तो आर कितना है यहाँ पे देखिए 50 सेंटीमीटर है, तो 50 बट्टा दो तो कितना हो जाएगा 25 सेंटीमीटर, ठीक है। यानी हम लोग का आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर का होगा, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन एट नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए एट नंबर का क्वेश्चन है, एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होगी? तो देखिए एक मीटर जब रहता है ना फोकस दूरी तो क्षमता भी एक ही होता है, लेकिन यहाँ पे देखिए उत्तल लेंस है तो प्लस और माइनस इसका ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो उत्तल जब लेंस रहता है तो उसका क्षमता प्लस में आता है, क्योंकि फोकस प्लस में तो क्षमता भी उसका पावर भी प्लस में, यानी एक डायोप्टर यहाँ पे आंसर होगा, ठीक है। देखिए पावर इक्वल टू क्या होता है, लेंस का पावर इक्वल टू होता है वन बाई एफ, और एफ जो है वो मीटर में होना चाहिए, ठीक है। तो मीटर में होना चाहिए, इस यहाँ पे एफ एक मीटर है तो वन बाई वन हो जाएगा यहाँ पे, जब वन बाई वन मीटर मतलब यहाँ पे एक डायोप्टर ही आंसर आएगा, ठीक है। और ये उत्तल लेंस है इसलिए फोकस प्लस में रहेगा, ठीक है, ये समझ गए। अभी किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा होती है, अभी ही तो हम बता दिए उत्तल लेंस का फोकस दूरी क्या होता है, पॉजिटिव होता है, प्लस में होता है, तो आंसर ये हो जाएगा।
अब टेन नंबर का क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, टेन नंबर में क्या बोल रहा है, इसमें बोल रहा है कि प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है, ठीक है। प्रकाश का वेग न्यूनतम यानी सबसे कम होता है, तो किसमें सबसे कम होगा, लाइट का स्पीड। तो देखिए जितना ज़्यादा सघन होता है, ठीक है, जितना ज़्यादा डेंस मीडियम होता है लाइट का स्पीड उतना कम हो जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा सघन कौन है, सबसे ज़्यादा डेंस है कांच, यानी कांच में स्पीड सबसे कम होगा लाइट का, इसीलिए आंसर क्या होगा, कांच, ठीक है। अब इलेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए, इसमें बोल रहा है चार डायोप्टर क्षमता वाले अवतल लेंस की फोकस दूरी होगी। तो देखिए क्षमता बराबर क्या होता है, पावर इक्वल टू पावर इक्वल टू हम बताएं, पावर इक्वल टू होता है वन बाई एफ, और एफ क्या होना चाहिए, मीटर में होना चाहिए, एफ जो है वो मीटर में होना चाहिए, ठीक है। तो पावर यहाँ पे फोर दिया हुआ है, four equal to one by F, metre हम नहीं लिख रहे हैं अभी। अब देखिए फोर इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, F equal to, F equal to हो जाएगा वन बाई फोर, ठीक है। और अब देखिए ये फोकस तो निकल गया वन बाई फोर, ये मीटर में निकला, हम लोग का ऑप्शन में यहाँ सेंटीमीटर में है, तो वन बाई फोर को सेंटीमीटर में चेंज करना होगा। हम इस साइड कर रहे हैं, देखिए वन बाई फोर है, ये मीटर में सेंटीमीटर में चेंज करने के लिए सौ से यहाँ पे गुना करना पड़ेगा, तो क्या होगा पच्चीस बार में कट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग का आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे बी नंबर वाला, ठीक है, यहाँ पर हम क्लियर कर देते हैं, पच्चीस सेंटीमीटर आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस उत्तल लेंस का फोकसांतर 50 सेंटीमीटर है तो उसकी क्षमता क्या होगी। तो क्षमता का अभी हम फॉर्मूला बताएं, क्या हो जाता है, क्षमता बराबर P equal to one by F होता है ना, अभी अभी हम बताएं। तो देखिए यहाँ एफ हमेशा मीटर में होना चाहिए, ये ध्यान रखना है कि एफ हमेशा मीटर में होना चाहिए फोकस। तो यहाँ पे सेंटीमीटर में दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे क्या है एफ सेंटीमीटर में, तो इसको मीटर में चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको मीटर में चेंज करने के लिए हम लोग को सौ से इसको डिवाइड करना होगा, ठीक है। तो फिफ्टी को जब सौ से डिवाइड किया जाएगा तो कितना आएगा, पॉइंट फाइव हो जाएगा, ठीक है, पॉइंट फिफ्टी या पॉइंट फाइव हो जाएगा, पॉइंट फिफ्टी आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग वही लिखेंगे, ठीक है, वन बाई पॉइंट फाइव, ठीक है, पॉइंट फाइव लिखिए या पॉइंट फिफ्टी लिखिए, जीरो पॉइंट भी लिख सकते हैं हम लोग। तो यहाँ से जब पॉइंट हटेगा तो ऊपर में टेन हो जाएगा, एक जीरो आ जाएगा, तो फाइव टू जा टेन, मतलब पावर क्या हो जाएगा टू डायोप्टर, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए कि यहाँ पे उत्तल लेंस है तो ये फोकस प्लस में ही रहेगा, तो आंसर प्लस में टू डायोप्टर होगा। यही वाला अगर यहाँ उत्तल लेंस की जगह अवतल लेंस बोल दिया होता तो क्या हो जाता है आंसर, उस समय आंसर माइनस में आता है, क्योंकि यहाँ पे एफ, यहाँ एफ जो है वो माइनस में रहता, तो उस समय सी नंबर का माइनस टू डायोप्टर आंसर होता, ठीक है। अब थर्टीन नंबर का क्वेश्चन देखिए, प्रकाश का वेग सर्वाधिक होगा। देखिए सबसे ज्यादा स्पीड किसमें होगा, तो देखिए जहाँ पे कुछ भी मीडियम नहीं है, यानी जहाँ हवा भी नहीं है, वहां पे प्रकाश का वेग सबसे अधिक होता है, तो वो क्या होगा, निर्वात होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, निर्वात, ठीक है, ये समझ गए। अब हम लोग फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन में दिए गए प्रक्रम में कौन ऊष्माक्षेपी है, तो देखिए ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्या होता है, श्वसन, ठीक है। ये क्वेश्चन भी है एनसीईआरटी बुक में कि श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, ऊर्जा निकलता है। ऊष्माक्षेपी का मतलब क्या है, जिससे एनर्जी निकले, वैसा रिएक्शन जिसमें, वैसा अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा मुक्त होती है, ठीक है, या ऊर्जा मुक्त होती है, उसी को हम लोग ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन देखिए, इसमें चिप्स के पैकेट विकृत गंधिता से बचने के लिए कौन सी गैस डाली जाती है, तो चिप्स का पैकेट में कौन सा गैस डाला जाता है, नाइट्रोजन गैस डाला जाता है, ठीक है। सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन है, जंग लगना किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो जंग लगना कैसा अभिक्रिया है, तो ये संयोजन अभिक्रिया है, ठीक है। इसमें रिएक्शन होता है, इसमें आयरन और वाटर का रिएक्शन होता है, ठीक है। ठीक है, ये हो गया। अब सेवनटीन नंबर देखिए, सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन में बोल रहा है दिए गए अभिक्रिया में किस पदार्थ का उपचयन हो रहा है। उपचयन का मतलब क्या होता है? उपचयन का मतलब होता है ऑक्सीजन का जुड़ना, ठीक है। तो किसमें ऑक्सीजन जुड़ रहा है? तो देखिए यहाँ पे जिंक ऑक्साइड था पहले, यहाँ जिंक से ऑक्सीजन हट गया, जिंक ऑक्साइड में ऑक्सीजन हट गया, लेकिन हम लोग को हटना नहीं देखना है, किसमें ऑक्सीजन जुड़ा है वो देखना है। यहाँ देखिए कार्बन अकेले था पहले, अब कार्बन में ऑक्सीजन आ गया, ठीक है। रिएक्शन से पहले, अभिक्रिया से पहले कार्बन अकेले था, लेकिन रिएक्शन के बाद कार्बन में ऑक्सीजन जुड़ गया, यानी यहाँ पे किसका उपचयन हो गया, किसमें ऑक्सीजन जुड़ गया, कार्बन में ऑक्सीजन जुड़ा, इसीलिए यहाँ पे किसका उपचयन हो रहा है, कार्बन का, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर हम लोग का क्या हो जाएगा, हम लोग का आंसर हो जाएगा कार्बन, ठीक है, बी नंबर, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एटीन नंबर का हम लोग। अब एटीन नंबर का क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, इसमें बोल रहा है कि दिए गए कौन सा सम, रासायनिक समीकरण संतुलित है, ठीक है। संतुलित कौन सा है वो चेक करना है। तो देखिए इसमें यहाँ पे गिनना पड़ेगा, जैसे यहाँ कैल्शियम एक है, यहाँ भी कैल्शियम एक है, यहाँ ऑक्सीजन दो और फिर यहाँ दो, टोटल चार ऑक्सीजन, और यहाँ रिएक्शन के बाद तीन यहाँ पे और यहाँ एक, चार ऑक्सीजन है, ठीक है। ऑक्सीजन इक्वल है, कैल्शियम भी इक्वल है। अब हम लोग हाइड्रोजन देखते हैं, यहाँ हाइड्रोजन दो है और यहाँ हाइड्रोजन दो है, और कार्बन देखते हैं, यहाँ कार्बन एक है लेकिन यहाँ कार्बन तीन है, ठीक है, यानी ये संतुलित नहीं है, ठीक है। इसमें देखिए हाइड्रोजन दो, हाइड्रोजन दो दूनी चार, ये भी संतुलित नहीं है, ठीक है। इस तरह से इसमें चार एल्यूमिनियम, यहाँ दो एल्यूमिनियम, ये भी संतुलित नहीं है। इसमें देखते हैं दो कॉपर, एक कॉपर, देखिए इस, ये भी संतुलित नहीं है, यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया, कुछ मिस्टेक है कहीं पे, ठीक है। तो अगर यहाँ पे टू लिख देता, ठीक है, यहाँ कॉपर ऑक्साइड से पहले टू लिख देता तो क्या हो जाता, ये संतुलित होता, या फिर इस जगह हाइड्रोजन से पहले अगर टू लिखा हुआ होता तो भी संतुलित होता, लेकिन ये मिसप्रिंट हो गया है, ठीक है। तो इसको आप लोग इस तरह से गिन के पहले चेक कर लीजिएगा कौन सा सही है कौन सा गलत, ठीक है।
नाइनटीन नंबर का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, देखिए दिए गए चित्र में कौन सी अभिक्रिया हो रही है। तो देखिए यहाँ पे कौन सा भाई अभिक्रिया हो रही है, यहाँ देखिए पीबी है और यहाँ पीबी क्लोराइड, ठीक है। मतलब यहाँ क्या हुआ, पीबी जो है ये कॉपर को हटा दिया, देखिए कॉपर अलग हो गया है ना, इसका मतलब ये कौन सा अभिक्रिया है, विस्थापन अभिक्रिया है, क्योंकि उसको हटा दिया उसके जगह से, ठीक है। ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन देखिए, दिए गए पदार्थ में कौन गंध या सूचक की तरह व्यवहार करता है। देखिए सूचक क्या होता है, जिससे हम लोग अम्ल या क्षार का पता करते हैं, तो गंध या सूचक मतलब वो स्मेल से, ठीक है, तो स्मेल से हम लोग यहाँ पे प्याज से पता कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वाला आंसर हम लोग का ठीक सही होगा। ये बाकी सब क्या है, रंग वाले हैं, ठीक है, ये रंग बताते हैं, रंग के हिसाब से हम लोग चुन बता सकते हैं कि कौन अम्ल है या क्षार है, लेकिन प्याज रंग नहीं बताता, इसमें गंध बताता है, ठीक है।
अब देखिए इक्कीस नंबर का, हड्डियों को जोड़ने के लिए डॉक्टर किस लवण का प्रयोग करता है? हड्डी जोड़ने के लिए किसका यूज होता है? तो वो होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला क्या है? ये वाला है, डी नंबर का। अब हम लोग ट्वेंटी टू नंबर देखते हैं। इसमें बोल रहा है विरंजक चूर्ण का सूत्र क्या है? तो देखिए विरंजक चूर्ण क्या होता है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ये वाला। यहाँ पे कौन वाला हो जाएगा? ये वाला कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी थ्री नंबर, इसमें बोल रहा है इस चित्र में कौन सी अभिक्रिया हो रही है? तो ये देखिए चित्र को आप लोग गौर से देखिएगा तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि ये कौन सा अभिक्रिया है, ये एक वियोजन अभिक्रिया है, ठीक है। ये कौन सा अभिक्रिया है? वियोजन अभिक्रिया है, ठीक है। आप लोग बुक में देखिएगा इस तरह बहुत सारा फिगर है रिएक्शन का एनसीईआरटी बुक में, तो आप लोग वो सब याद रखिएगा कि ये किस चीज़ का रिएक्शन है और क्या-क्या चीज़ उसमें है, कौन-कौन सा केमिकल का रिएक्शन हो रहा है, तो वो आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे नाम भी दे सकता है, अगर जैसे तीर दे देगा, एरो एक दिया रहेगा, बोलेगा ये क्या चीज़ है, ठीक है, तो वो आप लोग याद रखिएगा बुक से, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी फोर नंबर, टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ट्वेंटी फाइव नंबर में बोल रहे हैं तनुकरण प्रक्रिया में होती है। तनुकरण का मतलब क्या होता है? किसी को पतला करना, ठीक है, तो चाहे अम्ल हो या क्षार हो उसको कम करना। तो यहाँ पे क्या होगा? ये वाला सी नंबर सही होगा, हाइड्रोजन का आयन या फिर ओ एच आयन, ये इसकी सांद्रता जो है उसको कम करना, कम करना ही होता है तनुकरण, ठीक है। ठीक है, अब ट्वेंटी सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेंटी सिक्स नंबर का क्वेश्चन में बोल रहा है निम्नलिखित में कौन प्रकाशीय वियोजन है। देखिए वियोजन अभिक्रिया में प्रकाश के द्वारा वियोजन होना, ठीक है, मतलब लाइट देंगे तो वो वियोजन हो जाएगा, यानी कि दो भाग में टूट जाएगा, दो पदार्थ में टूट जाएगा, उसी को हम लोग वियोजन अभिक्रिया कहते हैं ना, एक चीज का दो चीज में टूटना। तो यहाँ पे प्रकाश के मदद से कौन वाला में होगा? तो ये सिल्वर वाला में होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर, अमीबा अपने किस अंग का, किस अंग से भोजन ग्रहण करता है? तो वो अपना किस अंग से भोजन ग्रहण करता है, तो क्या आंसर होगा? तो वहां पे क्या हो जाएगा आंसर? यहाँ पे आंसर हो जाएगा कूटपाद, ठीक है। पाचन, अब है ट्वेंटी एट नंबर का, पाचन प्रक्रिया में वसा का इमल्सीकरण कौन करता है? तो वसा का इमल्सीकरण कौन करता है? वो करता है पीत, ठीक है। ट्वेंटी नाइन नंबर है, निम्नलिखित में किस जीव में स्वपोषी पोषण। देखिए स्वपोषी पोषण का मतलब क्या है? अपना खाना खुद बनाना, यानी जिसमें प्रकाश संश्लेषण हो, तो प्रकाश संश्लेषण हमेशा हरे पौधों में होता है। तो देखिए अमरबेल भी हरा नहीं है, कवक भी हरा नहीं है, अमीबा भी हरा नहीं है, आम जो है ये हरा होता है, इसीलिए जो स्वपोषी पोषण होगा आम में होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब।
थर्टी नंबर का क्वेश्चन है, मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं, ठीक है? तो जो हार्ट है उसमें चार चैम्बर होते हैं, ठीक है? श्वसन वर्णक किसे कहते हैं, ठीक है? श्वसन वर्णक यहाँ पे क्या होगा, हीमोग्लोबिन होगा, ठीक है? और जो पौधा में पाया जाने वाला वर्णक होता है वो क्लोरोफिल होता है, ठीक है? उत्सर्जन तंत्र की क्रियात्मक इकाई, देखिए उत्सर्जन तंत्र की क्रियात्मक इकाई, इकाई बोल रहा है, यूनिट बोल रहा है, ठीक है, उत्सर्जन तंत्र का। तो देखिए किडनी भी आता है उत्सर्जन तंत्र में और वृक्काणु भी, ठीक है, वृक्क और वृक्काणु दोनों आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला आंसर सही होगा, ठीक है, सी नंबर का, ये है क्रियात्मक इकाई, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी थ्री नंबर का। इसमें देखिए, इसमें बोल रहा है वृक्क की क्रियाशीलता कम होने पर रक्त को शरीर से बाहर निकालकर छानने की प्रक्रिया कहलाती है। देखिए जब जिसका किडनी खराब हो जाता है तो उसका क्या किया जाता है, डायलिसिस, उसको क्या बोलते हैं, अपोहन, ठीक है। थर्टी फोर नंबर है, जनन की मूल घटना क्या है, तो जनन की मूल घटना है डीएनए की प्रतिकृति का बनना, ठीक है। ये अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी फाइव नंबर का, इसमें पूछ रहा है कि ये किस प्रकार का जनन, तो ये देखिए ये क्या है, प्लाज्मोडियम का चित्र बना हुआ है, इसमें क्या होता है, बहुखंडन होता है, ये बहुखंडन है, ठीक है, इसमें क्या होगा, बहुखंडन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर युग्मक और मादा युग्मक में स, के संलयन को क्या कहते हैं, तो ये क्या होता है, निषेचन होता है, ठीक है। थर्टी सेवन का क्वेश्चन है, लड़कों में यौनारंभ के लक्षणों को नियंत्रित कौन सा हार्मोन करता है, देखिए कौन सा हार्मोन करता है, टेस्टोस्टेरोन, ठीक है, ठीक है, तो लड़का में ये वाला हार्मोन होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं।
अब देखिए थर्टी एट नंबर में क्वेश्चन में है सौर स्थिरांक का मान क्या है, ठीक है। तो देखिए सौर स्थिरांक का मान कितना होता है, one point four kilowatt metre square होता है, ठीक है, पर मीटर स्क्वायर, प्रति मीटर स्क्वायर, तो ये वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है। थर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन है, जैव गैस का मुख्य घटक क्या है, तो देखिए जैव गैस का जैव मास जो होता है उसका मुख्य घटक क्या होता है, मीथेन होता है, ठीक है।
अब फोर्टी नंबर का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, महासागरीय ताप ऊर्जा प्राप्त करने के लिए महासागर के पृष्ठ के जल का ताप और दो मीटर की गहराई के जल के ताप में कितना का अंतर होना चाहिए, तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा बीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे दो मीटर लिखा हुआ है, यहाँ दो किलोमीटर लिखा हुआ होना चाहिए था, ठीक है फ्रेंड्स। वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। Thank you.